आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेथी का एक बहुत ही बढ़िया नाश्ता और इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको मेथी को चॉप करने की भी ज़रूरत नहीं है, यानी टाइम कम लगेगा, नाश्ता एकदम बढ़िया बनेगा, तेल भी कम लगने वाला है फ्रेंड्स। तो पूरी रेसिपी देखिएगा। मेथी अभी बहुत ही फ्रेश मिल रही है मार्केट में, तो क्यों ना इसकी वैरायटी ऑफ रेसिपीज़ बना के एंजॉय करें। हेलो फ्रेंड्स और welcome back to my channel. चलिए मेथी का एक बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनाते हैं, वो भी घर पे रखे इंग्रेडिएंट के साथ। कोई भी कटोरी सेट कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली तीन चौथाई कप आप ले ले पोहा। और सबसे पहले हम इसे अच्छी तरह से वॉश करेंगे तीन से चार पानी में, ताकि इसका जो गंदा पानी है, इम्प्योरिटीज़ है, धूल मिट्टी लगी है, वो सब साफ़ हो जाए। इसके बाद सारा पानी निकाल लें और दस मिनट के लिए इसे कवर करके छोड़ दें ताकि पोहा अच्छी तरह से फूल जाए। देखिए फ्रेंड्स, पोहा अच्छी तरह से फूल चुका है, एकदम ड्राई है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। ऐसा ही पोहा हमें चाहिए, पानी वाला नहीं लीजिएगा। अब पोहे को एक बड़े बर्तन में ऐड कर लिया है और अब इसे हम मसलेंगे। पोहा इस रेसिपी को क्रिस्पी बनाएगा फ्रेंड्स, इसलिए पोहा आप ज़रूर डालें, या तो इसके बदले आप चावल का आटा भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ ले लिया है मैंने तीन कप मेथी। मेथी को मैंने बस वॉश करके लिया है। मेक श्योर करना है कि मेथी में ज़्यादा पानी ना हो, बस वॉश करके आप इसे ड्रेन कर ले इसका पानी और इससे ले ले। इस रेसिपी की खासियत ये है कि हमें मेथी को चॉप नहीं करना है, आपको रैंडमली जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ उसी तरह से आपको इसको तोड़ लेना है। मेक श्योर करना है इसमें जो बड़ी डंडियाँ हैं वो नहीं होनी चाहिए, पत्ते पत्ते और पतली डंडियाँ जो होती है वही आपको लेना है। बस आप हाथ से इस तरह से इसको तोड़ ले, इससे इस रेसिपी का स्वाद चार गुना बढ़ जाएगा। तो और आपका समय तो बचने ही वाला है, रेसिपी क्विक बन जाएगी। और ये आप नाश्ते के लिए, डिनर के लिए, कोई मेहमान आ रहा है, स्टार्टर्स के तौर पे भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं, चाय के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ अब मैं ये डंडियाँ जो है ये निकाल रही हूँ। ये देखिए थोड़ी सी डंडियाँ दिख रही है, वो आप निकाल लें और दैट्स इट. अब इसमें हम डाल देंगे फ्रेंड्स एक प्याज बड़ा लंबा कटा हुआ ही डालना है आपको, छोटा नहीं करिएगा। और धनिया डाल दिया है मैंने थोड़ा सा फ्रेश धनिया, अभी मार्केट में वो भी बहुत ही सस्ता मिल रहा है तो आप डालें। और अब इन सारी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स करना है। इस रेसिपी में हम पानी का भी यूज़ नहीं करने वाले हैं फ्रेंड्स, क्योंकि मेथी, प्याज, इसमें जो पानी होता है उसी में हम ये रेसिपी बनाने वाले हैं। और अब हम इसे अच्छी तरह से मसल लेंगे। दो मिनट के लिए आप इस तरह से मसले इसको। ये देखिए बढ़िया। अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट, दो चम्मच के करीब मैंने डाल दिया है। इसमें डाल देंगे हल्दी एक चम्मच के करीब, थोड़ा सा मैंने लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, नमक डाल दे स्वाद अनुसार। और इसमें डालेंगे धनिया का पाउडर एक चम्मच के करीब।
साथ ही में इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, आप चाट मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी एक कप भर के बेसन। तो जो कप भर के हमने पोहा लिया था उसी उसी कप से आपको बेसन लेना है और इसे मिक्स कर लेंगे। नोट करने की बात है कि हम यहाँ पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने वाले हैं। मेथी का और प्याज का जो पानी छूटेगा उसी में हम इसका एक डो सा बना देंगे। तो आप मिक्स करते जाएँ। यहाँ मैंने तीन चौथाई कप और बेसन ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे बाइंडिंग नहीं लग रही है, इसलिए मैं यहाँ तीन चौथाई कप और बेसन ऐड कर रही हूँ। ये डिपेंड कर सकता है फ्रेंड्स आपकी मेथी और प्याज कितना पानी छोड़ रही है उसके ऊपर। इस तरीके का डो बनेगा फ्रेंड्स, ये देखिए परफेक्ट। और अब मैं हैंड वॉश कर लेती हूँ और थोड़ा सा तेल मैं साइड में ले लूँगी और हथेलियों पे पहले आप थोड़ा सा तेल लगाएँ और इसकी टिक्की बनाएँ। आप चाहे तो इसके बॉल्स भी बना सकते हैं और अपम पैन में इसको फ्राई कर सकते हैं, शैलो फ्राई कर सकते हैं, बट मैं यहाँ इसकी टिक्की बना रही हूँ। इस तरह से आप टिक्की बनाएं। प्याज को लंबा लंबा ही काटिएगा, जब वो ब्राउन होंगे, जब हम इसे कुक करेंगे, बहुत ही बढ़िया टेस्ट और टेक्सचर आता है और पोहे की वजह से एकदम क्रिस्पी बनती है ये रेसिपी। तो आप इस तरह से टिक्की बना लें और मेक श्योर करना है कि साइड के जो एजेस है टिक्की के वो आप सील करें अच्छी तरह से, ताकि अंदर इसके तेल ना जाए जब हम इसे कुक करेंगे। ये देखिए इस तरह से आप टिक्की बना लें और थोड़ी सी आपको मोटी रखनी है, एकदम पतली भी नहीं करनी है। तो सारी टिक्की बना लें। यहाँ मैंने पैन रख लिया है, पैन में ऑयल डाल देंगे। हम इसे डीप फ्राई नहीं करेंगे, आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पकौड़े की तरह भी बना सकते हैं, बट हम इसे डीप फ्राई नहीं करेंगे। मैं इसे शैलो फ्राई करूँगी। अगर आपके पास एयर फ्रायर है तो आप उसमें भी ये कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसमें ऐड कर लेंगे और सारी टिक्की को हम मीडियम फ्लेम पे अब फ्राई करेंगे। जब एक साइड अच्छी तरह से कुक हो जाए तब हम इसे फ्लिप कर लेंगे। ये देखिए बढ़िया सा ब्राउन कलर आया है और इसे मीडियम फ्लेम पे ही करना है। बीच में आप फ्लेम को लो भी कर सकते हैं। तो पहले सेंटर वाली करिएगा फ्लिप, क्योंकि सेंटर में ज़्यादा फ्लेम लगती है। तो इसी तरह से दोनों साइड ये देखिए ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं, अच्छी तरह से ये रोस्ट हो चुकी हैं। चलिए इसे सर्व करते हैं। तो बढ़िया सी हमारी Methi Ke vade या मेथी की टिक्की बनके रेडी है, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी है, क्रिस्पी है, क्रंची है। बाहर से तो ये क्रिस्पी है ही, अंदर से एकदम माउथ मेल्टिंग है। एकदम डिफरेंट तरीके का ये नाश्ता है। मेथी को चॉप करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही हमने इसमें पानी यूज़ किया, बस बेसिक इंग्रेडिएंट के साथ ये रेसिपी बनी है, जिसे आप सुबह के नाश्ते में चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कोई मेहमान आ रहे हैं, स्टार्टर्स में इसे बना सकते हैं। तो अभी फ्रेश मेथी आ रही है तो ज़रूर बनाएं। देखिए अंदर से सॉफ्ट, ऊपर से क्रिस्प, एकदम बढ़िया ये रेसिपी है। ऐसे ही ये खाने में मज़ेदार लगती है।
इसके साथ आप केचप सर्व कर सकते हैं या आप दही भी सर्व कर सकते हैं, इसके साथ दही भी बहुत अच्छा लगता है। तो कैसी लगी ये रेसिपी, मुंह में पानी आया कि नहीं और देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं, इसके लिए ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.